सीएम योगी के सामने विधान सभाग चुनाव से पहले एक नई चुनावती खड़ी हो गई है मुखे मंत्री योगी और बीजेपी पर वादा खिलाफी और एक तपके की नजर अंदाजी के इलजाम लगाय जा रही है जिसके चलते बीजेपी के अपने ही सहयोगी अप पराय होते नजर आ रही है साथ ही योगी को जनसंख्या नियंत्रण के मुद्धे पर घेरते हुए एक बड़ी टिपपड़ी भी सामने आई है आखिर किसने जनसंख्या नीती पर सीयम योगी के लिए कही है बड़ी बात जानने के लिए देखिए ये खास रिपोर्ट जनता से वादा कर भूल जाना तो नेताओं के डियाने में होता है लेकिन अब यूपी के सत्ता धारी बीजेपी और यूपी के मुख्यमंत्री योगी को अपना वचन भंग करना बहुत महगा पढ़ने जा रहा है साथ ही जनसंख्या कानून पर भी योगी आदितनाथ को आड़े हाँ लिया जा रहा है दरसल देश भर में चल रही जनसंख्या नीती की बहस के बीच बीजेपी की सहयोगी निशाद पार्टी के नेता संजे निशाद ने ही योगी पर तल्क टिपड़ी करते हुए कहा कि कहीं विधान सभा चुनाओ में योगी आदितनाथ की हालत इंदरा गांधी जैसी ना हो जाए क्योंकि इंदरा गांधी ने कड़े फैसले लिये थे इसलिए उनकी सत्ता चली गई थी साथ ही उन्होंने बीजेपी और मुख्यमंत्री योगी पर निशादो की उपेक्षा करने का भी आरोप लगाया बतादे कि संजन निशाद ने कहा कि निशादो की उपेक्षा करना बीजेपी को बहुत भारी पड़ेगा पिछले विधान सभा चुनाव के समय बीजेपी ने कहा था कि सत्ता में आते ही निशादो की आरक्षन की मांग को प्रमुकता से हल किया जाएगा लेकिन वो तो सरकार की अंतिम प्रमुकता में भी नहीं है निशाद समाज के रोश के कारण बीजेपी को पंचायत चुनाव में नुकसान उठाना पड़ा और अब बारी विधान सभा चुनाव की है वहीं उन्होंने योगी पर भी निशादों से दगा करने के आरोप लगाए उन्होंने कहा कि जहां योगी पहले निशादों को आरक्षन की बात का संसद में समर्थन करते थे वो अब इसका जिक्र भी नहीं करते बता दे कि संजन निशाद ने यूपी का त्रेस तरिय चुनाव भी बीजेपी से अलग होकर लड़ा था जिससे बीजेपी को खासा नुकसान उठाना पड़ा था खैर अब देखना दिल्चस्प होगा कि बीजेपी निशाद की नाराज़की को कैसे दूर करती है डीवी लाइफ की रिपोर्ट